Hello viewers, welcome to my channel ANGEL GABRIEL TAROTS and this video I made for Aries. मेष राशि के लिए आप लोग के लिए message है। ज़िंदगी में आपको इस वक्त आगे बढ़ते रहना है इस December month में। ये जो लास्ट month है, आपको Angels message कर रहे हैं कि आपको लगातार आगे बढ़ते रहना है, पीछे मुड़ के नहीं देखना है। पीछे क्या हुआ क्या नहीं हुआ, लोगों ने क्या कहा क्या नहीं कहा, मत देखिए, आगे बढ़ते जाइए। जितना अच्छा आपका आगे का रुझान रहेगा कि हाँ मेरा फ्यूचर कैसा है, मुझे आगे के लिए सोचना चाहिए, ये सोच रख के अगर आगे बढ़ते हैं आप नए साल में तो बहुत बहुत अच्छा रहेगा। Angels message कर रहे हैं कि एक बार अपनी कमियों को भी देखें और अपनी अच्छाइयों को भी देखें, दोनों को देखें। मतलब जो अच्छी चीज़ें हैं उसको मेंटेन करके रखिए, उसको संजो के रखिए, संभाल के रखिए, जो अच्छी चीज़ें अच्छी क्वालिटीज़ हैं आपकी। और जो ख़राब चीज़ें हैं उसको मेंटेन करने की ज़रूरत नहीं है, उसको हटाना है, बट बट ऑब्वियस है। तो वो जो नेगेटिव वाइब्स हैं वो सब हटाइए, जो नेगेटिव लोग हैं उनको हटाइए। अपने आप को जैसे होता है ना शीशे में देखना, निहारना कि हाँ क्या चीज़ मेरे कमी हो रही है, क्या चीज़ अच्छी है तो हम और अच्छा कर लें। तो ये एक फीलिंग होनी चाहिए, ये एक बिहेवियर बना के आपको चलना पड़ेगा December month में। आपकी एक बहुत ही अच्छी जर्नी दिख रही है December month में, जो कि कंटिन्यूड रहनी चाहिए। मुझे लगता है कि आपको आ, किसी भी रिलीजियस या धार्मिक स्थल पे जा कर के कोई भी रिलीजियस एक्टिविटीज़ कर सकते हैं, पूजा पाठ करवाना या घर पे ही कुछ ऐसी रिलीजियस एक्टिविटीज़ करवाना, मंत्रों की चैंटिंग करना, ओम की आवाज़ को सुनना, जैसे जो ब्रह्मांड की आवाज़ है वो तो ओम ही है। तो तिब्बतन जो तिब्बतन सिंगिंग बाउल होता है वो भी आप अपने हीलिंग के लिए यूज़ कर सकते हैं, जो लोग हील करना चाहते हैं अपने चक्रास को। एक अच्छी जर्नी दिख रही है आपकी, लेकिन वो एक जैसे होता है ना कि आपका मन करेगा कि चलो आप किसी धार्मिक स्थल पे चलें, एक अच्छी जगह पे चलें जहाँ हमें राह दिखे, ईश्वरीय जिसको राह कहते हैं, ईश्वर की ऊपर वाले की जो राह होती है उस पे चलने का आपका बहुत मन करेगा। अच्छी चीज़ों को, अच्छे लोगों को, ऐसे लोग जो कि धार्मिक हैं, जो वाकई में रिलीजन को मानते हैं, उनके साथ उठिए बैठिए, उनके साथ आपको अच्छा लगेगा, उनकी पॉजिटिव वाइब्स भी लगेंगी। क्या होता है किसी भी धार्मिक स्थल पे जब हम जाते हैं तो वहाँ की जो पॉजिटिव वाइब्स होती हैं वो हमको अट्रैक्ट करती हैं, वो हमको लगता है कि कहीं ना कहीं आ, मतलब वहाँ की हम energy को एब्जॉर्ब करते हैं अपने ऑरा में। तो जैसे होता है ना कि हम किसी धार्मिक स्थल पे गए, किसी रिलीजियस प्लेस पे गए, तो वहाँ के जो प्रीस्ट होते हैं उन उनकी बातें सुन के, या अगर आप किसी अच्छे जगह पे जाते हैं तो वहाँ पे जा कर के आप एक अच्छा फील करते हैं। तो ये चीज़ रहती है कि धार्मिक स्थलों पे घंटी की आवाज़ सुनना, या जैसे मैंने बताया ना कि ओम की आवाज़ निकलती है, कोई भी आप बेल ले लीजिए, तो वो वहाँ पे इस तरह की अगर चीज़ें करते हैं, धार्मिक चीज़ें करेंगे और धार्मिक लोगों से मिलेंगे तो बहुत अच्छा रहेगा, आपका मन भी करेगा। वैसे भी आप खुद भी हैं ऐसे इस तरह के, इसमें दिख रहा है कि प्रेयर्स करने का मन करता है, प्रेयर करना या कुछ ऐसा आ, पूजा पाठ करना, फ्रेश रहने की कोशिश करना, प्योरिटी रहनी चाहिए आपके आसपास, आपको अच्छा लगता है।
और बस उसी चीज़ को मेंटेन करके रखिएगा। और आपको यहाँ पे अदर मैसेजेस में ये आ रहा है कि इस वक्त आपके एक समाज में जैसे होता है ना कि आपको लगेगा कि मेरा एक स्टेटस होना चाहिए, मुझे लोग देखें, मुझे लोग जानें, एक स्टेटस, इज्जत मुझे दें, तो वो चीज़ रहेगी कि आपको कहीं ना कहीं लोग जो है वो देंगे भी। आपको बहुत ही रहेगा कि मैं अच्छे से काम करूँ तो लोग, मैं अपने गोल तक, आपका जो पर्पस है, जो आपने अपने ज़िंदगी में जो भी एक गोल बना के रखा होगा ना कि आ, हमें ये प्राप्त करना है, हमें ये मेहनत करके ये प्राप्त करना है, तो वो चीज़ आपके माइंड में बहुत रहेगी कि मुझे एक इस मकसद को पूरा करना है, करना ही करना है, चाहे जो हो जाए। जो आपका एम है, पर्पज़ है, प्रोफेशनली आपका यहाँ पे आ, एक जैसे होता है ना स्टूडेंट होता है तो उसके मकसद होता है उसको एग्ज़ाम पास करना है, उसको एक अच्छे मुकाम पे पहुँचना है, वो चीज़ बना के रखिएगा ज़िंदगी में। और आपके यहाँ पे भी message है, enjoy life with music, love and romance. बहुत ही अच्छा message है। ज़िंदगी में आपको इस वक्त बहुत रोमांटिक चीज़ें बहुत अच्छी लगेंगी, आपस में जैसे प्यार का संबंध होता है वो बहुत अच्छा लगेगा, म्यूज़िक सुनना इस वक्त अच्छा लगेगा आपको, वो सब करिए। life पार्टनर से सोलमेट आपके लव मेट कोई होंगे तो उनके साथ टाइम स्पेंड करना अच्छा लगेगा। और उसके लिए आप अगर किसी को प्रपोज़ करना चाह रहे हैं तो ये अच्छा समय है, या कोई जना आपको फ्रेंडशिप के लिए प्रपोज़ करना चाह रहा है तो एक्सेप्ट कर लीजिएगा, हो सकता है वो रिश्ता आगे बढ़ जाए। तो ये इसमें दिख रहा है कि अगर आपका, अगर आपके कोई लव मेट सोलमेट हैं तो अच्छा समय बीतेगा आप दोनों का। और जैसे होता है ना दो हंसों का जोड़ा, तो इस तरह का relationship रहेगा। यहाँ पे एंजल्स message कर रहे हैं कि आप इमोशनल बहुत फील फील करेंगे। देखिए मैं हमेशा कहती हूँ कि इमोशनल होना बहुत अच्छी बात है, लेकिन बहुत ज़्यादा इमोशनल होने से कभी कभी इंसान रोने लगता है, तो वो डिप्रेशन की कंडीशन हो जाती है, वहाँ तक नहीं पहुँचना है। और आपको सेंसिटिव तो आप लोग बहुत होते हैं, बहुत जल्दी चीज़ों को भाप लेते हैं, मतलब जैसे होता है ना कि भाप लेते हैं, मतलब अगले जने के ख़राब वाइब्स आ रही हैं या वैसी वाइब्स आ रही हैं किस तरह की हैं, तो वो आप भाप लेते हैं। तो ये सेंसिटिव लोग होते हैं, यही लोग इमोशनल भी बहुत होते हैं, सोचने लगते हैं बार बार, उसी चीज़ को बार बार सोचते रहेंगे। तो वही मैं कह रही हूँ कि बहुत सोचने की ज़रूरत नहीं है, इमोशनल होना अच्छी बात है, इमोशनल आप रहेंगे भी, इमोशंस में डूबे हुए रहेंगे अपनों के लिए ख़ास तौर से, तो वो तो बट ऑब्वियस है, वो तो रहेगा ही। इसमें नेक्स्ट इसमें message जो आपका यहाँ पे आ रहा है, आपको इस वक्त एंजल्स message कर रहे हैं कि अगर आप कहीं पढ़ाई लिखाई कर रहे हैं या बोलने में आपका कहीं कम्युनिकेशन ऐसा कोई फील्ड है तो वहाँ पे काफ़ी स्ट्रॉन्ग energy आपकी दिख रही है। कम्युनिकेशन जितना अच्छा लोगों के साथ करेंगे, बातचीत जितना अच्छा करेंगे, उतना सक्सेस पाएंगे आप। अगर आपका कहीं ऐसा फील्ड है जहाँ आपको बोलना ज़्यादा है या आपको रीड करना है कहीं पे, तो वो आपकी अच्छी यहाँ पे क्वालिटी दिखा रहा है।
अगर आप लेखक हैं, किताबें लिखना चाहते हैं, पोएम लिखते हैं, तो वो भी आपकी अच्छी यहाँ पे एक स्तर दिखा रहा है। ऐसे लोग सक्सेसफुल रहेंगे। कुछ नया इस फील्ड में अगर आप शुरू करना चाहते हैं तो बिल्कुल कर सकते हैं। कहीं पीएचडी में एडमिशन लेना है, रिसर्च वर्क करना है, किसी प्रोजेक्ट को रीड करना है, मतलब होता है डीप एनालिसिस, या किसी आप वकील हैं तो कहीं पे आपको रीड करना है, कोई चीज़ को आपको स्टडी एनालिसिस करना है, ये अच्छा समय है। वहाँ पे बोलना, किस तरीके से बात को संभालना, सिचुएशन को, ये आपके बोलने की एक कला दिख रही है बहुत अच्छी। इसको सही जगह इस्तेमाल करिएगा आप, चाहे प्रोफेशनली करिए, चाहे अगर हाउस वाइफ है आपके घर पे, तो आप लोगों को जैसे होता है ना रिश्तेदारी में अच्छा एक संबंध बनता है रिश्तेदारों में, या आपके जो फैमिली मेम्बर्स हैं, या अगर आप job करने जाती हैं या कहीं जा रहे हैं job करने, तो वहाँ पे भी आपका यहाँ पे जितना अच्छा बातचीत करेंगे आप, देखिए किसी बिगड़ी हुई बात को संभालना है तो केवल बातचीत करने से ही संभाला जा सकता है। वो इस वक्त आपका अच्छा दिख रहा है। और कहीं ट्रैवल करना चाह रहे हैं तो या ऑफिस वर्क से या कहीं अपने परिवार वालों के साथ छोटी ही ट्रिप हो या वॉक के के लिए निकल जाइए तो अच्छा रहेगा। नेक्स्ट इस message है, आपके अंदर एक अच्छी energy दिख रही है। बहुत ही दयालु हृदय के होते हैं आप लोग और हम्बल नेचर दिख रहा है आप लोग का इस month में। और जैसे होता है ना चुपचाप बैठ के अपने काम करते रहना, किसी से बोलना चालना नहीं, बहुत ज़्यादा मतलब पंचायत नहीं करना है, करने का मन नहीं करता है, वो बात अलग है, कोई जना आपको पंचायत में खींच ले वो बात दूसरी है, लेकिन मन नहीं करता है आपका। आपका चुपचाप बैठ के बड़े मासूमियत के साथ <laughs> काम करने में अच्छा लगता है। इनोसेंट नेचर दिख रहा है आपका इसमें। बहुत ही मतलब लॉयल रहना, ड्यूटी पूरी ख़त्म करना, नियम से काम करना, तो ये क्वालिटी आपकी इसमें दिख रही है जो कि अच्छी है और यही आपको आगे भी बढ़ाएगी, यूनिवर्स हेल्प भी करेगी। फायर एलिमेंट आपका इस वक्त बहुत अच्छा है। Angels message कर रहे हैं आपके यहाँ, जैसे मैंने बताया ना कम्युनिकेशन स्किल काफ़ी अच्छी है। भी card यहाँ पे यही चीज़ कह रहा है कि जितनी अच्छी energy आप एक्सचेंज करेंगे औरों के साथ उतना अच्छा है। गंभीर नेचर रहेगा आपका, सीरियस रहेंगे, लॉयल रहेंगे अपने काम के प्रति। रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ निभाने में आपका बहुत रुझान रहेगा कि हाँ मुझे ये रिस्पॉन्सिबिलिटी है तो मुझे ये पूरी करनी ही करनी है, चाहे ऑफिस की हो चाहे घर की हो। आपके लिए रेड या रेड ऑरेंजिश कलर, ये फायर एलिमेंट को डिनोट करता है, अग्नि तत्व, ये बहुत अच्छा दिख रहा है। अगर ये कहीं कमज़ोर पड़ रहा है तो उस चक्र को ठीक करिए। जो नीचे के दो चक्रा होते हैं, रूट चक्रा और स्वाधिष्ठान चक्र, इनका कलर यही होता है। तो उससे क्या होगा, life में स्टेबिलिटी रहेगी, पैसे को लेकर के स्टेबिलिटी रहेगी। अगर ये आपका ऑलरेडी अच्छा है तो उसको मेंटेन करके रखिए। क्रिस्टल्स यूज़ कर सकते हैं, कार्नियल क्रिस्टल्स होते हैं या आपके ऑरेंज क्रिस्टल्स बहुत सारे होते हैं, रेड क्रिस्टल्स आते हैं, कैस्पर वगैरह, तो ये सब यूज़ करिए। क्लोथ्स यूज़ कर सकते हैं। क्रिस्टल नहीं खरीद पा रहे हैं तो आपके पास कोई इक्विपमेंट से कुछ ऑब्जेक्ट्स या नेल पॉलिश या पर्स या आपकी हैंकी, या आपके कपड़े रेड कलर के, ऑरेंजिश रेड कलर के, किसी को प्रपोज करने जा रहे हैं या love मेट के साथ बैठे हैं तो भी ये कलर वहाँ आप यूज़ करके देखिएगा। इस तरह के कलर के फूल्स उसको मतलब फूल का यूज़ करिए, कहीं ना कहीं सजा दीजिए या उसको गिफ्ट में दे दीजिए, जैसे रोज़ हुआ, ठीक है। तो ये सब चीज़ें करिए, उस कलर को यूज़ करिए हर जगह। आप December month में इस कलर को यूज़ करके देखिए, इससे क्या होगा कि जब आप काम करने जाएंगे, जब आप प्रोफेशनली कहीं भी काम करेंगे, तो एक, एक होता है ना कि एक्साइटमेंट कि मुझे ये काम करने में मन लगेगा, वो आपके फायर एलिमेंट से आता है, अग्नि तत्व से, अग्नि प्रज्वलित होना। तो वो जब, जब तक अग्नि नहीं होगी ना आपके अंदर, आप आगे काम नहीं कर पाएंगे। तो इसीलिए उसको आगे बढ़ाने के लिए अग्नि को प्रज्वलित करना जरूरी है। तो उससे क्या होगा, आपके अंदर एक्साइटमेंट रहेगी, एक पैशन रहेगा कि हाँ मुझे ये इम्पोर्टेंस देनी है, फोकस रहेगा आपका अपने काम के प्रति। यही चीज़ relationship में भी रहेगी, गर्माहट रहेगी आपके relationship में, हॉटनेस रहेगी, गर्माहट रहेगी इसी फायर एलिमेंट से। तो मुझे लगता है कि आपको ये चीज़ें समझ में आई होंगी कि इसको कैसे इस्तेमाल करना है, इन सब चीज़ों को। मेडिटेशन भी बेस्ट होता है, मैं आपको बता दूं। अगर मेडिटेशन कर सकते हैं, उस रेड कलर की, ऑरेंज कलर की लाइट को उस चक्रा पे देख सकते हैं, रोज़ मेडिटेशन करना पड़ेगा लेकिन, तो बहुत अच्छा है। सवेरे या शाम के वक्त कभी भी आप शांति से बैठ के मेडिटेशन करिए और इस चीज़ पे थोड़ा सा वर्कआउट करिए। ये भी कर सकते हैं, अपने आप को हील करने की कोशिश करिए, जैसे कि मैंने बताया। इससे क्या होगा, स्टेबिलिटी रहेगी आपके पैसे के मामले में भी, आपके जो संबंध हैं उसमें भी, प्रोफेशनली भी आपको एक वो इंटरेस्ट आएगा, पैशनेट रहेंगे कि हाँ मुझे एक्साइटमेंट। देखिए जब तक डलनेस रहेगी ना, लोग काम के प्रति उतना इंटरेस्ट नहीं दे पाते, तो इंटरेस्ट होना बहुत ज़रूरी है काम के प्रति। तो I think the message is very clear और मुझे लगता है आपको समझ में आया होगा और आपको इसको फॉलो करना चाहिए। ये मैसेजेस December month के लिए आप लोग के लिए आए हुए थे, तो, तो thank you so much, thank you so much.